दोस्तों, rajasthanscholarship फॉर्म 2021-22 या 22-23 जो भी आपका फॉर्म है, या तो आप नए स्टूडेंट हैं या ओल्ड स्टूडेंट हैं, तो दोस्तों आपने फॉर्म scholarship का अप्लाई कर रखा है और अपने जन आधार कार्ड में आपने अपडेट किया है। तो दोस्तों जैसे कि जन आधार कार्ड में अपडेट होते हैं आपका मूल निवास, जाति प्रमाण पत्र एंड बैंक अकाउंट, इसके अलावा आय प्रमाण पत्र। दोस्तों इस प्रकार के अगर आपने कुछ कोई भी डॉक्यूमेंट्स अपडेट करवाया है जन आधार कार्ड के अंदर, तो दोस्तों वो अपडेट होने में कितना टाइम लगता है, अपडेट का उसकी क्या प्रोसेस है, अपडेट हुआ है नहीं हुआ, कंप्लीट डिटेल आप किस प्रकार चेक कर सकते हैं, ये कंप्लीट जो डिटेल है मैं इस वीडियो के अंदर आपके लिए लेकर आया हूँ। इसमें आप देख सकते हैं कि जन आधार कार्ड को आप किस प्रकार अपडेट कर सकते हैं या फिर वो कहाँ तक अपडेट हो चुका है। तो ये कंप्लीट डिटेल हम अपनी वीडियो के अंदर देखने वाले हैं। तो एक बार वीडियो शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना एंड बेल आइकन को प्रेस कर देना। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों rajasthanscholarship के जन आधार में अपडेट चेक करने के लिए सबसे पहले आपको अपनी एस एस I D को यहाँ से लॉगिन कर लेना है। लॉगिन करने के बाद में आपको scholarship एस जे वाले पोर्टल को एंटर करके यहाँ से ओपन कर लेना है। इसके बाद में दोस्तों आपको क्या करना है, सबसे पहले आपकी थ्री लाइन है, इसमें जाना है। स्टूडेंट scholarship वाले पोर्टल में आपको व्यू एंड अपडेट प्रोफाइल पर आना है। यहाँ से आपने जो फॉर्म भर रखा है और जिसमें आपने जन आधार कार्ड में अपडेट किया उसे यहाँ से ओपन कर लेना। आपको जो पेंसिल दिखाई दे रही है इस पर आके। अब दोस्तों मेरा यहाँ से फॉर्म है वो यहाँ पर क्या है, ओपन हो चुका है, जो मेरा अपडेट किया हुआ है। इसमें मैंने जो अपडेट प्रोफाइल है उसको यहाँ से ओपन किया। अब इसमें मेरी कंप्लीट डिटेल है जो इसके अंदर आपको दिख जाएगी। एंड इसके अलावा हम लास्ट में देखते हैं सबसे जो हमें दिखाई देगी इसमें जो हमने इसमें अपडेट करवाया था मूल निवास प्रमाण पत्र एंड यहाँ से परिवार की वार्षिक आय। तो दोस्तों यहाँ से अपडेट करवाया। अपडेट अब जब मैंने जन आधार कार्ड में अपडेट करवाया तो इसके बाद में यहाँ पर क्या दिखाई देता है हमें, सबसे पहले अगर आपका अपडेट हो जाता है तो आपको राइट चिन्ह दिखाई देगा नीले कलर में दोस्तों इस प्रकार। एंड मैंने जो आय प्रमाण पत्र है वो भी यहाँ से अपडेट करवाया तो दोनों यहाँ से मुझे राइट चिन्ह दिखाई दे रहे हैं। जन आधार कार्ड में अगर आपने अपडेट करवाया और आपको इस प्रकार दिखाई नहीं देता है तो दोस्तों ये समझ लेना आपका अभी जन आधार कार्ड में अपडेट नहीं हुआ। जन आधार कार्ड में अपडेट होने के लिए सबसे पहले आपको जन आधार कार्ड में अपडेट करवाना पड़ेगा अपने डॉक्यूमेंट्स। फिर जन आधार कार्ड का विभाग है जो अपडेट के लिए टाइम लेता है, आपका सात दिन से दस दिन के मध्य टाइम लेगा। उसके बाद में ही आपका यहाँ से कोई भी डॉक्यूमेंट्स जन आधार कार्ड के अपडेट होगा। तो दोस्तों यहाँ पर मेरी मार्कशीट भी अपडेट है, इसमें मेरा आय प्रमाण पत्र भी अपडेट है, मूल्यवास भी है। एंड आप ऊपर देखते हैं तो आपको यहाँ पर मेरी बैंक पासबुक की भी यहाँ पर डिटेल इसमें मिल जाएगी। तो कंप्लीट डिटेल इसमें मेरी अपडेट दी हुई है। इसके अलावा भी मेरी अन्य जानकारी इसमें कंप्लीट रूप से फिल हैं, जो भी अपडेट हैं। तो दोस्तों आप इस प्रकार अपने डॉक्यूमेंट्स का अपडेट चेक कर लेना। यहाँ से अगर आपके जो भी डॉक्यूमेंट्स हैं जन आधार कार्ड में अपडेट हो चुके हैं तो आपका फॉर्म मान्य रहेगा। अगर अपडेट नहीं हुआ तो उसे देख लेना, दोबारा भी करवा सकते हैं अगर अपडेट ऊपर से नहीं होकर आया तो। दोस्तों अपडेट होने के बाद में ही आपकी scholarship आएगी, नहीं तो बिल्कुल नहीं आएगी। तो दोस्तों आपको एक कंप्लीट जानकारी कैसी लगी हमें कमेंट करके बता देना। अगर वीडियो से संबंधित और भी कोई आपको जानकारी चाहिए तो आप हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं। दोस्तों आशा करता हूं कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी, तो वीडियो को लाइक कर देना एंड हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना एंड इसके अलावा बेल आइकन को प्रेस कर लेना, जिससे कि नेक्स्ट नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंच सके। तो दोस्तों फिर मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।